अगर अभी तक आप वीडियो नहीं पढ़ पायों तो नीचे डिस्क्रिप्सिन में प्लेइस की लिंक मिल जागी जाए सब सभी वीडियो पढ़ सकते हैं चले स्टाट करते हैं कि क्या कह रहे हैं बहुत ध्यान दीजिए पूरा वीडियो देखिए जिसे सभी कोस्टन सापको समझ में भी आजाए और कोई भी डाउट्स आपके ना हो देखिए आपको क्या बताना है कि एक नंबर हमें नंबर नेम दिया गया है आप इसको नंबर प पर आप बहुत ध्यान दे तो देखिए प्लेस दियेगे 10 करोड तो क्या करेंगे ऐसे डॉट करके पॉइंट लिख लिया करिए तो बहुत इजली हो जाता है आपके लिए और डॉट्स भी नहीं रहेंगे तो once tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh करोड ten करोड ठीक चली अब धियान देजिए कैसे राइट करेंगे तो देखिए इसमें कागे 10 करोड तो आप क्या लिखेंगे 10 करोड यह इसी प्लेस में क्या लिख देंगे 10 करोड इसके बाद देखिए 10,000 तो जो हम पर प्लेस आए 10,000 तो once ten hundred thousand ten thousand तो आप यहां पर क्या लिख सकते हैं 10,000 यहां पर लिख सकते हैं इसके बाद last भी किया का 13 तो आप यहां पर 13 या जो number दिया कि उस number को हम लोकुल last में लिखेंगे जो number आपको 13 पर कहेंगे अगर आप पर कहा जाता कि 112 या 206 या 420 तो फिर हम यहां पर 100 प्लेस से लिखते हैं अब आप जहां पर जो numbers नहीं थे वहां पर क्या माल लेंगे 0 यानि जहां पर numbers हमें नहीं दियेगा है और हमसे number नहीं का गया है उस दगे आप क्या माल लीजे 0 अब बात आती है using commas की यहीं कॉमा कैसे लगाएंगे इस पर ध्यान दिए जब में Indian system के recording कहा जाए तो ध्यान लख कि आपको कॉमा कैसे लगाने हो लास्ट के थ्री डिजिट में कॉमा लगाना है इसके बाद आपको टू टू डिजिट में कॉमा लगाना है दाट इस एंसर बस यह आप ध्यान लेकिये गरूल जब भी आपको Indian system के recording using commas कहे जाए तो लास्ट के पहले थ्री डिजिट में कॉ बी नंबर भी पढ़ा देता हूं और इस मैस की PDF की लिंक का आपको मैंने नीचे description में दी है वहां से डाउनलोड कर सकते हैं सभी questions आपको मिल जाएंगे आप मेरे questions को पढ़ते हुए solution को समझते हुए अच्छे सभी questions आप भी लगा सकते हैं तो यहां पर देखें नैस question B number क् 7 crore देखें यहां पर places देखें 7 crore और सिफ single digit है धियाद नखिएगा जब 10 crore कहा गया तो हमने 10 places तक हम लोग गये थे 10 मतलब हो जाता है 10 crore मतलब double digit जब double digit हो जाती है तो double places तक जाते हैं और 7 crore कहा गया है तो only crore places तक जाएंगे क्योंकि 7 शिफ single digit है इसलिए crore places तक हम write क करेंगे तो यहां पर जो भी point दिये पहले point लिख लीजे इसी तरह है once tens hundred thousand ten thousand lakh 10 lakh crore सिफ only crore तक क्यों क्योंकि 7 कहा गया है 7 एक single digit है इसलिए हम सिफ crore places तक ही write करेंगे तो 7 crore कहा गया तो आप 7 लिख दीजे आगे देखें 21 lakh तो देखें 21 lakh 21 यानि double digit हो गई इसका मालब है 10 lakh तक हमारी position होगी तो once tens hundred thousand ten thousand lakh 10 lakh तो यहां पर 21 lakh कहा गया तो आप यहां पर 21 lakh कर दीजे इसके बदेगी 400 कहा गया तो once ten hundred four hundred लिख दीजे और 492 कहा गया तो आप यहां पर 92 भी write कर दीजे बस तो जो places पे कहें जाए सिर्फ उसी places पे आपको number write करने है बाकि जो आपके number रह लगाने की बात होगी तो मैंने पर पहले ही पढ़ाया हुआ है कि पहले आपको three digit में कॉमा लगाना बाकि सिफ फिर two two digit में कॉमा लगाई है that is answer तो आई होप यह question number two समझ में आगा है बस सिफ number name पे ध्यान लखना है पहले आपको number write कर लेने हैं और उसके बाद कॉमा पे ध्यान लखना तो three digit पे पहले कॉमा लगाना है इसके बाद आप two two digit पे कॉमा लगा सकते है that is answer तो देखिए C और D और E मैं आपको यहां पर three question drop कर आ रहा हूं यह तीनो question homer पे करिएगा कोई problem कारीज हो तो आप हमें नीचे comment box पे जरूर लिखेएगा एक अलग video ask question करके उसके answer बता देंगे जिससे आपकी इसमें help हो सकेगी ठीक चलिए question number third पढ़ा देते हैं आपको question number third क्या कह रहा है इस पर बहुत ध्यान दीजिए पूरा वीडियो देखिए जिससे सभी questions क्लिया हो जाए और कोई भी आपको doubts ना रहे जाए यहां पर मैं आपको सभी question पढ़ा रहा हूं exercise class fifth related और एक-एक question पढ़ाएंगे सभी question चलिए देखिए आपके question number third हम से क्या कह रहा है find the place value of the underline digit यहीं हमें क्या बताना है हमें यहां पर place value find out कर दीजिए कैसे करते हैं बहुत ध्यान दीजिए थर्ड यह number हमें दिया गया है 5,78,94,512 और number digit है underline 78 यह number हमें 8 दिया गया है और इसकी हमें बतानी ही place value very easy है बहुत ध्यानक है जिस number में आपको place value आपको find out करने के लिए का हैं वो आप इस तरह line draw कर सकते हैं और जो number की digit के हमें place value बतानी हूँ वो आप digit note कर लीजिए ठीक उस digit के बाद जितने भी digit हो उनको count कर लीजिए 1,2,3,4,5 और जतने digit हो उतने आप नहां पर 0 लगा सकत कर लीजिए और उस digit के बाद जितने भी यहां पर नंबर हो उनको आप count कर लीजिए 1,2,3,4,5 उतने आप 0 लगा दीजिए that is a answer very easy place value निकालना बहुत easy है लेखे बी नंबर में आपको फिर सेक पढ़ा देता हूँ 2,0,0,3,4 और 172 तो यहां पर देखी 4 के लिजिप्स कहा गया वेरीजी यहां पर क्या करना होगा आप उस नंबर राइट कर लेजिए नंबर यहां पर 4 लिख लेंगे इन्हीं जिस डिजिट को आपको place value का है उस digit को आप note कर लेंगे उसके बाद जितने डिजिट उनको count कर लीजिए 1,2,3 तो आप यहां पर 30 भी लगा दीजिए that is answer, I hope question number 3 भी आपको clear हो गए को place value निकालना very easy है, जिस number को कहें उस number को note कर रहा है और उसके बाद जितने digit उनको count कर लेना है बाकी सभी में 0 लगा देना है that is answer, तो देखिए इसमें C, D, E, F question दिएगा है, यह हम आपको हमर के लिए दे रहा है, तो question number 2 में कुछ question है और question number 3 कोई problem queries हो तो आप में नीचे comment box में जरूर लिखेगा, और किसी तरह की queries हो या कुछ आपको पूछ ना हो तो वह भी आप हमें आप पर mention कर सकते हैं, हम उसको जरूर देखके reply करेंगे आपको, क्या उसमें क्या solution होगा, class fifth की math आप बहुत अच्छे से पढ़ा रहा है, आपके जो भी class fifth के friends हो, मेरे वीडियो को share भी कर दीजे, जिसे उनकी help हो सके, examination में अच्छे mark उनके भी gain हो सके, thanks for watching this video,